इस वक्त की बड़ी खबर है REWA जिले से, जहां चुरहटा थाना क्षेत्र अंतर्गत किशोरी और उसकी मौसी के साथ गैंगरेप की घटना घटित हुई है। यह दिल दहलाने वाली घटना शहर के करीब चुरहटा थाना क्षेत्र में घटित हुई है। बताया जाता है कि आधा दर्जन से अधिक आरोपियों ने किशोरी और उसकी मौसी को बंधक बनाकर दुष्कर्म दिया है। यह भी बताया जाता है कि शौच के लिए निकली युवत किशोरी और उसकी मौसी के साथ वारदात हुई है। आरोपियों ने पीड़ितों के साथ मारपीट करते हुए जान से मारने की धमकी दी। किसी तरह से बचकर निकली पीड़िताओं ने थाना पहुंचकर शिकायत दर्ज कराई है। बताया जाता है कि अंधेरे का फायदा उठाते हुए आरोपियों ने दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया और फरार हो गए। लगातार जिले में हो रहे दुष्कर्म, गैंगरेप की घटनाओं से महिलाएं असुरक्षित हैं। एक तरफ सरकार बुलडोजर चलाकर अपराधियों के हौसले पस्त करना चाहती है, तो वहीं दूसरी तरफ अपराधियों के हौसले इतने बुलंद हैं कि आए दिन अपहरण, दुष्कर्म, गैंगरेप जैसी जघन्य घटनाओं को अंजाम देकर पुलिस को खुली चुनौती दे रहे हैं। हालांकि सूत्रों की माने तो मामला संदिग्ध भी है। पुलिस कई बिंदुओं पर जांच कर रही है, क्योंकि मामला महिला और किशोरी से जुड़ा हुआ है, जिसके चलते पुलिस अभी भी कुछ भी बोलने से बच रही है। तो आपको बता दें, इस वक्त की बड़ी खबर है चुरहटा थाना क्षेत्र से, जहां किशोरी और एक महिला के साथ गैंगरेप की घटना घटित हुई है। फिलहाल पुलिस आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर तलाश शुरू कर दिया है।